नमस्कार दोस्तों, welcome to Siddhi Pariksha. As you all know, GT exam में आपके तीन सब्जेक्ट्स आते हैं। वन इज योर क्वांट, जिसको मैथ्स बोलते हैं, then second one is your reasoning and the third one is your GK part. Maximum बच्चों का जो लो और जो कम मार्क्स आते हैं वो किस में आते हैं? आपके जीके में ज़्यादा कम मार्क्स आते हैं। क्यों? क्योंकि इतना जो सब्जेक्ट है, सब सोचते हैं कि पॉलिटी भी है, ज्योग्राफी भी है, इसमें जीके वाला पार्ट भी आ रहा है, साइंस भी आ रहा है, तो कैसे ये सब्जेक्ट्स को कवर अप किया जाए। देखो, लास्ट ईयर जो हम क्वेश्चन पेपर देख रहे हैं, इस लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर से हम क्या समझेंगे कि, कि किस टाइप के आपके क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं CUET एग्जाम के आपके जीटी पेपर में। ठीक है, तो जैसे ही आपको ये पता लग जाएगा कि हमें इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो हम उसी तरीके से हम अपनी तैयारी स्टार्ट करेंगे। तो कल से हम, हम स्टार्ट करने वाले हैं आपकी लाइव क्लासेस जो रहेगी आपकी जीके सब्जेक्ट से रिलेटेड, जो कि रिलेटेड रहेगा आपका कैसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं उस बेसिस पर ही हम आपका सब्जेक्ट कराएंगे। जैसे पॉलिटी होगा, जैसे जीके में क्या पूछा जाता है आपको, आपको पता ही है, जैसे who is the first, who is the last, या फर्स्ट वुमेन कौन थी, चीफ जस्टिस कौन बना फर्स्ट, तो इस टाइप के क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। देन आपका सबसे पहले मैं इसको थोड़ा देख ले हैं, एनालिसिस करके देखते हैं। तो हिस्ट्री से आपसे पूछे जाते हैं सिक्स क्वेश्चन। इसमें आपकी एंशिएंट भी आ गई है, मेडाइवल भी आ गई है, मॉडर्न भी हो गई है, आर्ट एंड कल्चर भी हो गया है। बट आपको ये पता होना चाहिए कि हमें कौन सा पार्ट मैक्सिमम करना है। देखो, जो मॉडर्न हिस्ट्री का होगा उसमें आपको थोड़ा टाइमलाइन के बारे में पता होना चाहिए, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर पता होगा तो आप इजीली उन क्वेश्चन को कर पाएंगे। तो हम मॉडर्न हिस्ट्री का एक तरह से स्टोरी टाइप से स्टार्ट करेंगे, तो एक दो से तीन वीडियो में उसको कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, एंशिएंट में क्या पूछा जा सकता है या आपके आर्ट एंड कल्चर से क्या पूछा जा सकता है, फेस्टिवल पूछा जा पूछ लिया जाएगा, डांस फॉर्म पूछ ली जाएगी कि ये कौन से स्टेट से है, तो इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। बुद्धिज्म से क्वेश्चन पूछ लेंगे, तो वन लाइनर क्वेश्चन रहेंगे, तो वन लाइनर स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस में हमें बेसिक नॉलेज ही अगर होगी तो ईजिली हम उनको समझ लेंगे और क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाएंगे। जैसे हिस्ट्री का आपके सिक्स क्वेश्चन हो गए, सिक्स क्वेश्चन में आपको बता ही दिया मैंने, आपका एंशिएंट रहेगा, मेडाइवल, आपका मॉडर्न, प्लस आपका आर्ट एंड कल्चर भी इसी में आ जाएगा। बट आपको अप्रोच कैसे करना है ये पता होना चाहिए। अप्रोच करने के लिए आपको वन लाइनर क्वेश्चन पेपर देखिए लास्ट ईयर, या टेस्ट सीरीज ज्वाइन कीजिए, उसमें पता लगेगा आपको किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं। देन आपका ज्योग्राफी हो गया। ज्योग्राफी में आपसे मैपिंग बेस्ड भी हो सकता है, अर्थ से रिलेटेड भी हो सकता है, आपका वर्ल्ड ज्योग्राफी हो सकता है, इंडियन ज्योग्राफी, रिवर के बारे में पूछा जा सकता है। तो सारे आपके वन लाइनर ही रहेंगे, तो इतना डिटेल्ड वाला पेपर नहीं आने वाला है। तो ज़्यादा ज़्यादा आपका टाइम कहाँ लगेगा, जीके वाले पार्ट में। पॉलिटी भी बहुत ईजी आएगी आपकी, पीएम से पूछा जा सकता है। अभी देखो इलेक्शन होने वाले हैं, तो मेंबर का जो होना चाहिए एमपी के लिए क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, तो सारी चीज़ अपनी कवर की जाएगी आपकी जीके की लाइव क्लासेस में। उसमें आपका हर टॉपिक को अच्छे से कवर किया जाएगा, लाइन टू लाइन कवर करेंगे, देन थोड़े क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे, तो इससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाएगा। देन आपका कौन सा हो गया, साइंस। साइंस में आपका फिजिक्स भी आ गया, केमिस्ट्री भी आ गया, बायो भी आ गया। किस पे ज़्यादा फोकस करना है, देखो जैसे फिजिक्स में आपके एसआई यूनिट से रिलेटेड पूछ लेंगे, who is the father of physics, इस टाइप क्वेश्चन हो गया। केमिस्ट्री के कौन फादर थे, बायोलॉजी के क्वेश्चंस पूछ लेंगे थोड़े, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस ही आएंगे आपके जीटी एग्जाम के जीके जो आपका सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड। अब जीके में क्या पूछा जा सकता है? जीके में रहेगा आपसे लॉन्गेस्ट, हाईएस्ट, शॉर्टेस्ट, इस टाइप के क्वेश्चंस हो गए, या आपकी फेमस बुक कौन सी थी, पुरानी फेमस बुक्स के बारे में पूछ लेंगे, या प्लेयर के बारे में पूछ लेंगे। स्पोर्ट्स आ जाएगा, स्पोर्ट्स आपका रिलेटेड रहेगा, मेनली करंट रिलेटेड रहेगा, जिससे आपके एक से तीन क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो करंट का प्रॉपर आपका सेक्शन कवर कराया जाएगा। लास्ट सिक्स मंथ के जो करंट अफेयर होंगे वो हम कवर अप करेंगे, ठीक है। तो अब हम एक बार लास्ट आपका पीवाईक्यू जो 2023 में हुआ था उसको डिस्कस कर लेते हैं, जिससे आपको पीवाईक्यू एनालिसिस से आपको क्या पता चलेगा कि क्वेश्चंस किस टाइप के आ रहे हैं, किस सब्जेक्ट से आ रहे हैं और हमें उनको अटेम्प्ट कैसे करना है, ठीक है। Let's start. First question, first question में क्या पूछा गया? पॉलिटी का है, ठीक है, पता चल गया आपको पॉलिटी का है। कैसे पता चला? आपका एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में पूछा गया है। अब शेड्यूल पूछ लिया गया है इसमें। देखो मैंने अभी यूट्यूब पे वीडियो शॉर्ट ट्रिक बताई है ऑल शेड्यूल्स के बारे में। अगर आपने वो वीडियो देखी होगी तो उसको शेड्यूल करने में आपको ईजी हो जाएगा, पता लग जाएगा कि ये कौन सा शेड्यूल है। तो बेसिकली सीधा आपका क्वेश्चन, अगर ये वाला वीडियो अगर मेरी वाली वो कर ली होगी और शॉर्ट ट्रिक आपको समझ आ गई होगी, तो सीधा आपका आंसर क्या हो जाएगा, टेंथ शेड्यूल। ये आपका पीवाईक्यू है 2023 में जो पेपर हुआ था जीटी का। तो देखो वन लाइनर क्वेश्चन है, कितना टाइम लगा आपको, बस 10 सेकंड। जैसे ही क्वेश्चन पूछा provision of the anti defection law, आपको पता चल जाएगा कौन से शेड्यूल से रिलेटेड है, टेंथ शेड्यूल। क्वेश्चन क्लियर। अब ज्यादा से ज्यादा आप टाइम कहाँ यूटिलाइज कर सकते हैं, अपना मैथमेटिक्स में, रीजनिंग में, वो थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग होते हैं, थोड़े कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन हो गए, क्योंकि 100% श्योरिटी तो है, बट 100% श्योरिटी यहाँ पर भी है अगर इस सब्जेक्ट को आप अच्छे से कवर कर लेते हैं तो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, वही आपका जीके से रिलेटेड हो गया, जीके बोल सकते हैं या आपको फिजिक्स भी बोल सकते हैं इसको, ठीक है। फिजिक्स जैसे स्टार्ट कर सकते हैं तो इसमें प-, पूछा जा सकता है, या जीके में भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो जीके में क्या होगा, is known as the father of Indian nuclear physics, तो कौन है आपके डॉक्टर होमी जे भाभा जी, ठीक है। इनको फादर ऑफ न्यूक्लियर क्या बोला जाता है, प्रोग्राम, इनको फादर ऑफ न्यूक्लियर प्रोग्राम भी बोला गया है, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे। अब फिजिक्स में जो भी इनोवेटिव, जो इनोवेशन होगा उससे रिलेटेड हो जाएगा। अब करंट रिलेटेड क्या क्वेश्चन आ सकता है, नोबेल प्राइज से रिलेटेड आ जाएगा। तो आपको विद tricks विद शॉर्ट आपको पता होना चाहिए, शॉर्ट नोट्स आपके पास होने चाहिए, जिससे आप इजीली रिवीजन कर सके। क्यों इजी रहता है इन सब्जेक्ट्स, देखो ये जितना भी टॉपिक्स है ये आपके लिए इजी रहेंगे। क्यों इजी रहेंगे? क्योंकि हम वन लाइनर टाइप करते चलेंगे विद tricks विद निमोनिक्स, आपको समझ में आ जाएगा। अगर टाइमलाइन पता लग गई हिस्ट्री की, तो देखो टाइमलाइन अगर पता लग गई तो वो क्वेश्चन इजीली अटेम्प्ट हो जाएगा। बट अगर आपका ज्योग्राफी, ज्योग्राफी में थोड़ा सा टेक्निकल होके थोड़ा सा इंटरेस्टिंग इंटरेस्ट बना के अगर आप करेंगे कि अर्थ कैसे रिवॉल्व करती है, कैसे प्लैनेट्स हैं, कैसे अपना नेचुरल वेजिटेशन है, कैसे हमें ये क्लियर करने हैं, सारे टॉपिक क्लियर हो जाएंगे। रिवर्स कहाँ पर है, देखो घूमने भी जाते हैं आप, हिमाचल जाते हैं, उत्तराखंड जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए रुद्रप्रयाग कहाँ है, गंगा रिवर के ट्रिब्यूटरीज कौन सी है, ये सारी बेसिक नॉलेज होनी चाहिए आपको।
देन आपको जीके के किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, हेडक्वार्टर्स के बारे में, ठीक है, ये हेडक्वार्टर कहाँ है, तो आपको पता होना चाहिए। बेसिक नॉलेज वाले क्वेश्चन हैं ये, ज़्यादा इतना टफ नहीं है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गए थे आपके। नेक्स्ट आपका जो एन इंडियन आपका जो पैट्रियट फ्रॉम द पंजाब, जिन्होंने शॉट डाउन किया था किसको, आपके डायर को, जो लंदन में थे उनको वहाँ डायर, आपकी मूवी भी आई हुई है, ठीक है, विकी कौशल की कौन सी मूवी आई हुई है, उधम सिंह। तो इससे रिलेटेड हो गया क्वेश्चन आपका, इजी पड़ गया ना ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करना। अब आपसे पूछ लिया जाएगा, देखो इजी हो गया आपका, कौन सा है, सरदार उधम सिंह, सी ऑप्शन हो गया। अगर मूवी भी देख रहे होंगे तो भी आपका क्वेश्चन अटेम्प्ट हो गया है, ठीक है। बट हिस्ट्री में आपको ये कराया जाएगा कि क्या रिलेटेड है, ठीक है, चौरी चौरा इंसिडेंट क्या था, उसके बारे में थोड़ा हिस्टोरिकली आपको पता होना चाहिए अपने इंडिया के बारे में। ये एक बेसिक नॉलेज है ये, ठीक है। बेसिक नॉलेज से ही आपको इंटरेस्ट बनता जाएगा हमारे हिस्ट्री में क्या हुआ। देखो वैसे तो आपने की हुई है सिक्स से लेकर टेंथ क्लास की जो एनसीईआरटीज है आपने कर रखी है अपनी सोशल साइंस में, बट थोड़ा सा इंटरेस्ट, वन लाइनर क्वेश्चन आपके पूछे कैसे जाएंगे वो पता होनी चाहिए बस, ठीक है। चलो, country the shortest, shortest boundary with India, इसकी एक शॉर्ट ट्रिक कराऊंगा, एक शॉर्ट ट्रिक से आपको ये पता लग जाएगा कि क्या है, कौन सी लॉन्गेस्ट है, कौन सी शॉर्टेस्ट है। तो इसमें थोड़ा क्या है कि बचपन, बचपन में भूल, ब च प न में भू ल, ठीक है, ल को हम क्या मान लेंगे, अफगानिस्तान मान लेंगे, ठीक है। अब ये अगर आपने लिख लिया, बचपन की भूल नहीं है, बचपन में भूल है, ठीक है। तो बचपन में भूल में सबसे पहले क्या रहेगा आपका, बांग्लादेश, ठीक है। देन च से क्या हो जाएगा, चाइना। देन प से क्या होगा, पाकिस्तान, ठीक है, पाक। न से नेपाल, देन आपका म्यांमार, देन आपका भूटान, और ल से हम क्या कर लेंगे आपका अफगानिस्तान। तो ये अगर आपको समझ आ गया, बचपन में भूल डायरेक्ट लिख लेना, आपका क्वेश्चन आ जाएगा। आप कैसे भी टाइप का क्वेश्चन आ जाए, वैसे तो कौन सा है, अफगानिस्तान है, बट अफगानिस्तान गिवन नहीं है, तो अब बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो डायरेक्ट अपनी ट्रिक यूज करना, बचपन में भूल। अब इसमें लास्ट में और कौन कौन से आ रहा है, देन भूटान आ रहा है, देन ए ऑप्शन हो गया। अब इसमें इसी क्वेश्चन में मैं आपसे पूछ लूं, आपकी शॉर्टेस्ट की बजाय लॉन्गेस्ट, इसी में कौन सा हो रहा है, देखो ऊपर से देखेंगे बांग्लादेश है इसमें नहीं, देन आपका चाइना नहीं, देन आपका पाकिस्तान यस, तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी। अब आपसे कोई लॉन्गेस्ट पूछ ले या शॉर्टेस्ट पूछ ले, आप इजीली कर लेंगे उस क्वेश्चन को, ठीक है, डन। चलो नमामि गंगे, नमामि गंगे प्रोजेक्ट मोदी जी के आते ही स्टार्ट हुआ था। मोदी जी कब आए थे, 2014 में, तो कौन सा हो गया 2014। थोड़ी सी बेसिक नॉलेज भी यूज कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया आपका किससे रिलेटेड है, फिजिक्स, एसआई यूनिट वाले क्वेश्चन आ गए। तो एसआई यूनिट के आपके बेसिक एसआई यूनिट जो होती हैं, वेलोसिटी का, डिस्टेंस का, आपको लीनियर जो प्रेशर का, ठीक है, प्रेशर के बारे में हो गया, फ्रीक्वेंसी का, एक्सेलरेशन का, इनकी बेसिक नॉलेज होनी चाहिए आपको। देन आपका एक्सेलरेशन का क्या हो जाएगा, डिस्टेंस ओवर वेलोसिटी, वेलोसिटी क्या रहेगा आपका, again velocity is equal to distance over velocity, तो वो क्या नाम है, टाइम, तो क्या हो जाएगा आपका मीटर पर सेकंड स्क्वायर कहाँ है, फोर्थ ऑप्शन, डन।
देन नेक्स्ट पूछ लिया प्रेशर, प्रेशर किस रिलेटेड रहेगा आपका, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ठीक है, ये हो गया। देन पावर ऑफ लेंस क्या होगा, पावर ऑफ लेंस क्या होता है, वन अपॉन एफ। एफ क्या है, फोकल लेंथ। फोकल लेंथ किसमें होगी आपकी, मीटर में, तो कौन सा हो जाएगा, second. Frequency is equal to क्या होता है, one upon time, time means आपका सेकंड्स, वन ओवर सेकंड्स, तो कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया। तो इस टाइप के अगर आपको ऐसा यूनिट्स पता होंगी तो इजीली क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा, ठीक है। चलो next, the first chief justice, देखो ये वाला आ गया आपका जीके वाला क्वेश्चन। तो फर्स्ट, फर्स्ट वुमेन जिन्होंने माउंटेन क्लाइंब किया, फर्स्ट मैन जिन्होंने टू टाइम्स किया, थ्री टाइम्स किया, कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है फर्स्ट और मैन में, फर्स्ट वुमेन में, हर टॉपिक अच्छे से कवर किया जाएगा, ठीक है। तो first chief justice of India कौन थे, फर्स्ट पीएम पूछ लेंगे, फर्स्ट प्रेसिडेंट पूछ लेंगे, ये आपको पता है। फर्स्ट वुमेन सीएम पूछ लेंगे, ये क्वेश्चन आएगा अभी शायद अभी, ठीक है। तो कौन रहेंगे आपके, हरिलाल जे कैना, ठीक है, कानिया। देन आपका वन किलो वोट आवर, आपका one kilo watt hour is equal to क्या होगा आपका, three point six raise to power into ten raise to power six joule. तो ये किससे रिलेटेड हो गया आपका, फिजिक्स से रिलेटेड। तो वन लाइनर क्वेश्चन है, देखो डायरेक्टली सॉल्व हो जाएगा अगर आपको पता होगा तो। तो पता होने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, प्रॉपर वे में थोड़ा सा अपने शॉर्ट नोट्स बनाने पड़ेंगे, थोड़ा फॉलो करना पड़ेगा आपको siddhipariksha को, और अपनी लाइव क्लासेस ज्वाइन करनी पड़ेगी ताकि आपके जो लाइव डाउट्स भी होंगे वो भी हम क्लियर करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लैंग्वेज अशोका की पूछी गई है, आपका हो गया ये एंशिएंट से related, ancient history basic questions पूछ लिया है कि जो लैंग्वेज यूज की गई अशोका जो इंस्क्रिप्शंस है उनमें, तो कौन सी यूज होगी आपकी, प्राकृत एंड ब्राह्मी लैंग्वेज, ठीक है। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी। तो वन लाइनर क्वेश्चंस हैं, इजी रहेंगे आपके लिए, ठीक है। नेक्स्ट, ग्रेटेस्ट फुटबॉलर प्लेयर पहले बिलोंग्स टू, आपका कहाँ से बिलोंग करते हैं ये, ब्राजील से। क्यों? क्योंकि एक तरह से इनकी जब डेथ हुई है शायद आई थिंक ट्वेंटी टू, 2022 में हुई है, दिसंबर 2022 में, तो ये करंट का टॉपिक हो गया आपका, ठीक है। करंट का टॉपिक हो गया है, स्पोर्ट्स का टॉपिक हो गया है। तो स्पोर्ट्स से रिलेटेड ये भी पूछा जा सकता था कि जो पहले है कौन से आपके, अ, गेम से रिलेटेड करते हैं, आपके फुटबॉल से हो गए, तो ठीक है। तो आपका कौन क्या ऑप्शन हो जाएगा इसका, सी ऑप्शन, ब्राजील से ऑप्शन। तो ये जो गाइड है देखो बुक्स होगी आपकी जीके में ही होंगी, जो इंपॉर्टेंट, जो आपकी टॉप रेटेड बुक्स होती हैं, जो मतलब हाईली रिकमेंडेड भी की जाती हैं काफ़ी मतलब ऑथर से, या जो ज़्यादा फेमस हो जाती हैं, तो वो भी आपका जीके का पार्ट बन जा-, बन जाती है वो बुक, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन पूछ-, पूछा है who wrote the famous novel the guide book, तो आपको पता होना चाहिए किसने लिखी है, आर के नारायण जी ने लिखी है ये, आई थिंक 1958 की बुक है ये, ठीक है। लेट्स गो। अब इसमें पूछ लिया गया हेडक्वार्टर्स बेसिकली, तो आपको पता होनी चाहिए हेडक्वार्टर्स, ठीक है। हेडक्वार्टर्स के बारे में पूछ लिया। इंडियन रेयर अर्थ लिमिटेड, तो ये कहाँ है आपका? अलुवा केरला में। देन आपका इसरो कहाँ पर है? बेंगलुरु में। देन आपका कहाँ है? विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ है? त्रिवेंद्रपुरम में। देन आपका क्या पूछ लिया? यूरेनियम कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, ये कहाँ है आपका? जादूगोड़ा में, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस आपके इजी हो जाते हैं। अगर आपको दो भी पता होते हैं मैच द फॉलोइंग्स में, अगर आपको दो भी पता होंगे तो आपके इजी रहेंगे। तो एटलीस्ट दो से तीन रिवीजन अगर आप कर लेते हैं तो ये आपके कहीं नहीं जाएंगे मार्क्स, ठीक है। First female CM, first female CM वही वुमेन, और आपके फर्स्ट वाला क्वेश्चन हो गया, ठीक है। सेम किससे क्वेश्चन आ गया? जीके का क्वेश्चन बन गया है। Who was the first female CM, कौन रहेंगे आपकी? सुचेता कृपलानी जी। कहाँ की बनी थी ये? यूपी की बनी थी, ठीक है। ये फर्स्ट आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका किससे रिलेटेड है? आपका ज्योग्राफी से रिलेटेड है। असर्शन में क्या बोला गया है? Earth is the only planet known to have life. अभी तक तो यही है, यही सच्चाई है। कितने साइंटिस्ट ने रिसर्च भी कर ली है। देखो एलियन ना किसी ने देखा है ना अभी शायद है, अभी यूएसए में एलियन क्यों आ रहा है, अभी देखो उनकी रिसर्च वो जाने, ठीक है। But earth is the only planet है नोन टू हैव, तो ये बात तो सही है। तो earth has the atmos as an atmosphere which is a mixture of oxygen, nitrogen and carbon dioxide, ये बात भी सही है। तो दोनों बात सही है, तो इसीलिए तो लाइफ पॉसिबल है वहां पर। तो दोनों ऑप्शन आपके ठीक हो जाते हैं, तो इसका क्या, क्या ऑप्शन हो जाएगा आपका? ए ऑप्शन हो जाएगा कि करेक्ट एक्सप्लेनेशन है ए के लिए। According to their celebration month पूछा गया है, तो ये कौन सा हो गया? फेस्टिवल से रिलेटेड हो गया, फेस्ट। तो ये किस में आ जाएगा आपका? आर्ट एंड कल्चर आपका हिस्ट्री वाले पार्ट में आ जाता है, इवन करंट में भी हो जाता है, इवन जीके का पार्ट भी हो जाता है। तो सारा आपका कवर अप कवर कराया जाएगा कंबाइंड फॉर्म में, ठीक है। तो इसमें क्या हो गया? बिहू हो गया, पोंगल हो गया, होली हो गया। होली का तो सबको पता होता है कब मनाई जाती है, मार्च। देखो जो जो पता है वो लिख लो। क्रिसमस आपको पता है दिसंबर, ठीक है। चलो आपको मान लो तीन नहीं पता, तो फॉर एग्जाम्पल आपका फोर्थ कहाँ पर है? दो ऑप्शंस में है, ठीक है, ओनली टू ऑप्शंस में, तो सी और ए आपका कट गया। ये एलिमिनेशन मेथड सिखा रहा हूं मैं, ठीक है। देन आपको पोंगल का अगर पता होगा तो ये मनाया जाता है आपको जैन, फिफ्टीन जैन के आसपास मनाया जाता है। तो ये क्या हो गया, आपको पता चल गया दिसंबर, फोर ऑप्शन है, ठीक है। ओनम आपका बनाया जाएगा सितंबर में। तो अगर आपको ये दो तीन ऑप्शन पता होंगे तो जैसे पोंगल आपको पता चल गया टू, देन आपका थ्री होली, और वन अप्रैल में मनाया जाता है आपका बिहू, वन, देन आपका फाइव पे आएगा ओनम, देन आपका क्रिसमस। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका बी। थोड़ा सा मतलब ट्रिकी क्वेश्चन हो जाते हैं, इजी रहेंगे अगर आपको तीन दो तीन फेस्टिवल के बारे में पता होगा तो, ठीक है। एलिमिनेशन टेक्निक से हम कर लेंगे। तो आपकी आगे नेक्स्ट पाक स्ट्रेट पूछा गया है, सेपरेट द फॉलोइंग कंट्रीज, ये आपको सबको पता है। अब रामायण तो सबने देखी है, तो श्रीलंका में जब राम सेतु जब राम जी ने अपना जो वो सेतु बनाया था, आदम ब्रिज भी बोला गया है जिसको, तो वो कौन सी थी? श्रीलंका गए थे, तो सी ऑप्शन हो गया, इजी हो गया आपके लिए, ठीक है। चलो, लाल बहादुर शास्त्री, राजीव गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी और पीवी नरसिम्हा राव के टाइम पीरियड के बारे में पूछा गया है। अगर देखो बच्चों को कई बार पता नहीं चलता है, पॉलिटी का क्वेश्चन हो गया ये, पीएम के बारे में पूछा गया है, सेम प्रेसिडेंट के बारे में पूछ लिया जाएगा, किसी के सीएम से रिलेटेड क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन आपके पॉलिटी में पूछे जाएंगे। अब क्रोनोलॉजिकल टाइप क्वेश्चन है, इसको हम हिस्ट्री से रिलेटेड करके कैसे कर लेंगे? तो फर्स्ट प्राइम आपके मिनिस्टर कौन थे? आपके कौन थे? नेहरू जी, ठीक है। देन उनकी मृत्यु के बाद कौन बने? लाल बहादुर शास्त्री जी। कब बने? 1964 से, तो थर्ड ऑप्शन हो गया, फर्स्ट का थर्ड दो ऑप्शंस में गिवन है। देन इनके बाद कौन बने थे? इनके बाद कौन बने थे? इंदिरा गांधी जी। इंदिरा गांधी जी की मृत्यु के बाद कौन बने? राजीव गांधी जी। देन सेकंड पे आपके कौन हो, कौन हो गए? 1984 से लेके आपके 1989 तक कौन रहेंगे? राजीव गांधी जी। इनकी मृत्यु के बाद कौन बने? पीवी नरसिम्हा राव जी। देन आपके अटल बिहारी वाजपेयी जी। अटल बिहारी वाजपेयी जी क्यों? क्योंकि कारगिल वॉर इसी टाइम में हुआ था। तो इस टाइप से बेसिक रिलेट कर करके हम ये क्वेश्चन सोल्व कर लेते हैं। दो ऑप्शंस भी पता होंगे तो इजीली सोल्व हो जाएगा, ठीक है। इस इन टाइप के क्वेश्चंस में हम एलिमिनेट, एलिमिनेशन टेक्निक यूज कर पाते हैं और कर भी लेते हैं अगर आपको ऑप्शंस पता होंगे तो। नेक्स्ट, क्रोनोलॉजिकल आपका ऑर्डर पूछ लिया हिस्ट्री का, मॉडर्न हिस्ट्री का। अगर देखो स्टोरी लाइन के अकॉर्डिंग चलें, ठीक है। सबसे पहले अगर स्टोरी लाइन के देखें, फॉर्मेशन ऑफ आईएनसी कब हुई आपकी? 1885, राइट। देन आपका स्वदेशी मूवमेंट हुआ, ठीक है, 1905। ये प्रॉपर स्टोरी लाइन कराई जाएगी आपकी, जीके में प्रॉपर कराया जाएगा मॉडर्न हिस्ट्री में, ठीक है। वन लाइनर क्वेश्चन सारे कवर अप किए जाएंगे आपके। देन आपका क्या रहेगा? चौरी चौरा इंसिडेंस 1922, क्या हुआ था इंसिडेंस में सारा समझाऊंगा। देन आपका दांडी मार्च 1930, क्विट इंडिया मूवमेंट 1942। तो अब कर दो रिलेट, सबसे पहले क्या होगा? फाइव, देन सॉरी आपका क्या रहेगा? फोर, फाइव, देन आपका टू, देन वन, देन आपका थ्री। तो ये कौन से ऑप्शन में है? Four five to one three आपके फर्स्ट ऑप्शन में है, ठीक है। तो इस टाइप से क्वेश्चंस कवर अप किए जाएंगे, राइट। चलो, महाराष्ट्र का आपका फोक डांस पूछ लिया, वही आर्ट एंड कल्चर हो गया, तो पता होना चाहिए किसकी, किस स्टेट का फेमस फोक डांस क्या है, किस स्टेट का मतलब कौन सा इंपॉर्टेंट आपका फेस्टिवल मनाया जाता है, तो ये चीज़ें पता होनी चाहिए ताकि आपके इंपॉर्टेंट, ये जीके के पार्ट भी हैं, ये आपका आर्ट एंड कल्चर का ही पार्ट है। तो कुछ क्वेश्चन देखो स्टैटिक रहेंगे, वो कवर अप देखो कैसे किए जाएंगे। अब हर एक का तो निमोनिक्स बन नहीं सकता, हर एक की तो शॉर्ट ट्रिक बन नहीं सकती। अगर आप उसका दो से तीन बार अगर प्रॉपर वे में रिवीजन करते हैं तो ईजिली ये क्वेश्चन सोल्व हो जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपका कौन सा रहेगा famous folk dance in Maharashtra, कौन सा है आपका? लावणी, बी ऑप्शन रहेगा।
अगर ये पता होगा, गरबा देखो सबको पता ही होता है, गुजरात में मनाया जाता है, तो ये कैसे पता है आपको? क्योंकि आप न्यूज़ में काफ़ी देखते हैं, गरबा खेलते हैं लोग, मतलब देखते भी हैं नवरात्रों में गरबा खेला जाता है, तो इसलिए आपको ये क्वेश्चन रिलेट हो गया कि गरबा तो पता है बट ये बाकी नहीं पता है। तो आपको तीन ऑप्शन तो स्टिल गिवन है, ठीक है। तो ये एलिमिनेशन टेक्निक से आपको पता चल जाएगा कि कथी कहाँ का है, जात्रा कहाँ का है, तो ये सारे क्वेश्चंस आपके सब कुछ कवर अप कराया जाएगा। इससे हमें क्या पता चला last year previous year question से, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने का हमारा ये फायदा हो गया कि क्वेश्चन पहली बात किस टाइप के आएंगे, किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस आने के चांसेस हैं, then GK में कैसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, बुक्स रिलेटेड कैसे क्वेश्चन होंगे, हेडक्वार्टर रिलेटेड कैसे क्वेश्चंस होंगे। तो इस टाइप के आपके क्वेश्चन सारे कवर अप किए जाएंगे विद आपके question paper, with all subjects, पूरा जीके कवर किया जाएगा। और आपके मैक्सिमम ट्वेंटी क्वेश्चंस, सिक्सटी में से ट्वेंटी, मतलब वन थर्ड पार्ट किसका आएगा आपका, वन थर्ड पार्ट किसका होगा आपका, जीके का पार्ट होता है जीटी पेपर में। तो ये इसको हल्के में मत लेना कि मैथ रीजनिंग कर लेता हूँ जीके को छोड़ देता हूँ, इतना हल्के में मत लेना। Two fifty two out of two fifty लेना पॉसिबल है अगर आप जीके अच्छे से कर लेते हैं तो, क्योंकि मैथ्स रीजनिंग का डायरेक्ट क्या होगा, अगर आपको क्वेश्चन आता होगा, थोड़ा टेक्निक यूज़ करेंगे, थोड़ी शॉर्ट ट्रिक पता होगी किसी को, किसी को मतलब ज़्यादा मतलब, अ, प्रैक्टिस कर रखी होगी, रीजनिंग में ज़्यादा पता होगा, तो वो क्वेश्चन हो जाते हैं, ठीक है। हंड्रेड परसेंट श्योरिटी भी होती है उन क्वेश्चंस की, बट जीके की भी तो हंड्रेड परसेंट श्योरिटी होनी चाहिए ताकि आप मैक्सिमम मार्क्स ला सके और अपना ड्रीम, DreamCollege पा सके, ठीक है। तो ये सारा जितना भी आपको एनालिसिस कराया है ये आप अपना ध्यान से देख लेना। कल से हम स्टार्ट करेंगे आपकी जीके की क्लास, प्रॉपर वे में क्लास चलेगी, पॉलिटिक्स सेक्शन से स्टार्ट करेंगे, वन लाइनर टाइप क्वेश्चन सारे कवर अप किए जाएंगे, इस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल आपके यहाँ इलेक्शन होने वाले हैं तो आपको पता होना चाहिए मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का कैसे क्या होता है, प्रेसिडेंट रूल क्या होता है, ये सारी चीज़ें अगर बेसिक नॉलेज होंगी तो ईजिली ये क्वेश्चन अटैम्प्ट हो जाएंगे। These are only one liner questions. अगर आपकी नॉलेज अच्छी है तो इन क्वेश्चंस, ये क्वेश्चंस आपके लिए कुछ भी नहीं है। और ये नॉलेज गेन करने के लिए हमें लाइव क्लास लेनी ही पड़ेगी ताकि आपकी लाइव डाउट्स भी हम क्लियर कर सकें, ठीक है। All the best, thank you and have a nice day.